हेलो दोस्तों वेलकम बेक तो माई यूटूब चैनेल दो फ्रेंड्स आज में और एक चेटनी के रसीपी लेके आई हूँ जिस चेटनी को की आप लोग रोटी पराथा मॉमो दोस्ता एडली के साथ एंजोई कर सकते हैं तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं और यह ए कि चैना दाल है दो चमस ले रही हूं चैना दाल को हलका से भून लेंगे तेल इसमें फ्रेंड्स एड्ड नहीं कर रही हूं में सुखा सुखा ही सारे चीज को भूनेंगे उसके बाद यहां पे थोड़ा सा कटी हुई ।ो हरी मेर्च और लेसून की कुछ कली हूं चार से कैली हूं यहां पर देख सकते हैं इसको हलका मेडियम हांच में इसको थोड़ा सा भूं लेते हैं उसके बार यहां पर ले एक मीडियूम साइज का टमाटर उसको भी साथ में बून लेते हैं इस रहा सा सुखा bearing आर यह appan आप लोग हर चीज के साथ एंजोई कर सकते हैं बहुत ही टेस्टी है आपको अलग से कोई चेटनी बनाने का जरुरत नहीं पड़ेगा आप एक बार में ज्यादा से बना के रख दीजे और बार बार इसको खाते रहें देखिए तो हमारा जो सारे चीज अच्छे से भून गय है और इसको निकाल के ग्राइंडिंग जर्मे में रख दी हूँ यहां पे स्वादियांसर नमकड करेंगे और थोड़ा सा तिन चार चमच पानी अड़ करेंगे और इसका एक पेस्ट बनाएंगे तो देखिए हमारा चैटनी बनके रेडी हो गया है तो आई हो बच्का प्याप लोको पसंदाया होगा